आज हम विधर्ब का पारंपारिक पधार्त आमरस और सेवई बनाने वाले हैं रेसिपी शुरू करने से पहले मशीन से सेवई कैसी बनती है उसकी एक जलक देखते हैं इस तरह गेहू का आटा गुंदा जाता है अब इस गुंदे हुए आटे को मशीन में डाला जा रहा है नीचे से सेवई निकलना शुरू भी हो गया पहले सेवई बनाने की एक छोटी मशीन हुआ करती थी जिसे खटिया पे फिक्स करके सेवई बनाते थे खेर अब तो घर में सेवई कोई नहीं बनाता है अब इस तरह की मशीन आ गई है जिससे फटा फट सेवई बनती है और महनत भी नहीं लगती अब सेवई को मशीन से अलग किया जाता है और इस तरह सूखने के लिए रखा जाता है बस अब क्या सूखने के बाद तरह तरह के व्यंजन बनाने के लिए सेवई तयार है अब रेसिपी बनाना शुरू करते हैं आमरस बनाने के लिए मैंने अलफानसो आम लिये हैं और ये आमरस मैं पूरा पारमपारिक तरीके से बनाने वाली हूँ बिना मिक्सर इस्तेमाल किये तो आम को पहले पानी से अच्छे से धो लेते हैं इस तरह आम को हाथ में पकड़कर गोल-गोल घुमाके नरम करेंगे नरम होने के बाद आम का रस निकालेंगे इस तरह पारमपारिक पद्धती से रस बनाने का एक फायदा है ये आमरस काला नहीं पड़ता पानी डालके आमरस को थोड़ा पतला कर लेते हैं आमरस की मिटास बढ़ाने के लिए डालते हैं चीनी अब मैं सुखा नारियल कीस के डाल रही हूँ और ये हैं हरी इलाईची का पाउडर अब मैं इस रंगी पी रंगी टिब्बी में से केसर निकाल के डाल रही हूँ ये केसर हमारे आमरस का रंग और स्वाद दुगना कर देंगा सभी चीजों को अच्छे से मिलाते हैं आमरस को ढखकर रग देते हैं अब हम आमरस के साथ खाने वाली सेवई बनाते हैं पानी को मैंने उबालने के लिए रग दिया है पानी उबलते ही हम इसमें सेवई डालेंगे कुकिंग ओईल और नमक डालके सेवई को एक उबाल आने देंगे और सेवई का पानी निकाल लेंगे सेवई को हमें जादा नहीं पकाना है केले के पत्ते पर सेवई को परोसेंगे और उपर से डाल देते हैं देशी घी आमरस और सेवई खाने के लिए तैयार है प्रिए घीज परोसेंगे